चलिए फिर स्टूडेंट्स आगे देखते हैं एपी सीरीज़ के कुछ और क्वेश्चंस। देखो ध्यान से, यहाँ पर जो टर्म्स और बाकी चीज़ें दे रखी हैं उसे हम समझ लेते हैं। पहले यहाँ पे कहता है कि first four terms of AP ये आपने राइट करनी है। When the first term A and the common difference D are given. वो कह रहा है कि हमें फर्स्ट टर्म भी गिवन है और कॉमन डिफरेंस भी गिवन है। तो अगर फर्स्ट टर्म और कॉमन डिफरेंस गिवन है तो वो कहता है कि बाकी सही है ना, इसके हिसाब से फर्स्ट फोर टर्म्स निकालें। तो हमें फर्स्ट फोर टर्म्स निकालनी है। तो सबसे पहले हम सिचुएशन ले लेते हैं फर्स्ट वाली। इस फर्स्ट वाली सिचुएशन में ए कितना है टेन और डी कितना है टेन। तो इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो यहाँ पर हम समझते हैं हमें निकालना है। तो ए इक्वल टू हमें टेन दे रखा है और डी इक्वल टू हमें टेन दे रखा है। बेटे ए जो है यही हमारा क्या है, फर्स्ट टर्म है, ठीक है, और डी हमारा क्या है मेरे बच्चे, डी हमारा कॉमन डिफरेंस है। कॉमन देख रखा ना डिफरेंस। अब बहुत ही ध्यान से समझने वाली बात है, हमें बाकी चीज़ें निकालनी है। तो हम क्या कहेंगे, हम कहेंगे सर ए वन यानी कि पहला डिफरेंस कितना है वो गिवन है हमारे पास टेन। ए टू कितना होगा बच्चे, तो हमें पता है कि ए में हमें क्या है डी ऐड करना है। तो ए में डी ऐड करेंगे तो टेन प्लस टेन, ए की वैल्यू टेन और डी की वैल्यू कितनी है टेन। इसी को मेरे बच्चे ए वन भी बोलते हैं, ठीक है। अब ये कितना हो गया ट्वेंटी, क्लियर है। अब ए थ्री निकालेंगे तो क्या होगा, ए टू प्लस डी। तो ए टू कितना है मेरे बच्चे, ए टू है मेरे पास ट्वेंटी और डी कितना है टेन, इसको ऐड करा तो कितना आ गया थर्टी। ऐसी ए फोर निकालेंगे बच्चे तो ये हो जाएगा A three plus D, A three कितना है थर्टी और डी कितना है टेन, कितना हो गया फोर्टी। यानी कि जो भी टर्म्स हैं उन्हें हमने पुट करना है। तो ये यहाँ पर पुट करा तो ए टू निकल आया, ये वाला यहाँ पर पुट करा तो ए थ्री आ गया, ये वाला यहाँ पर पुट करा तो हमारा ए फोर आ गया। और हमें यही फर्स्ट फोर टर्म्स निकालनी थी, तो ये फर्स्ट फोर टर्म हमारे पास आ गई, सही है जी। तो हम क्या कर सकते हैं, हम लिख सकते हैं thus the first four terms, of the AP are ten, twenty, thirty और फोर्टी। ये निकल के आ गया, समझ में आ गया। नाउ सेकंड देखते हैं। वो कहता है कि अगर सिचुएशन में a equal to minus two और d इक्वल टू क्या हो, जीरो। A क्या है, माइनस टू और d क्या है हमारे पास, जीरो। तो अब इसकी वैल्यू निकाल के दिखाओ, तो हम यहाँ पे निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर a की वैल्यू दे रखी है माइनस टू और d इक्वल टू ज़ीरो। अच्छा, a क्या है हमारा, यही फर्स्ट टर्म है और यही क्या है मेरे बच्चे, a one भी है, ठीक है। तो a one कितना हो गया मेरे बच्चे, माइनस टू, और ए टू क्या हो जाएगा, ए वन में क्या जोड़ दूँ, d, और ए वन कितना है, माइनस टू, और d कितना है, जीरो। तो मेरे बच्चे कितना आ गया, माइनस टू ही तो आ गया, क्योंकि d तो जीरो की वन है ना। ए थ्री देखो, ये क्या हो गया, ए टू प्लस डी हो गया मेरे बच्चे। ए टू कितना है, माइनस टू, और डी कितना है, जीरो, ये भी कितना आ गया, माइनस टू आ गया। ऐसे ही ए फोर देखो, ये क्या हो गया, ए थ्री हो गया, ये डी हो गया, ये कितना है, माइनस टू, ये कितना है, जीरो, क्या आ गया, माइनस टू आ गया। अगर आप ध्यान से देखें तो ये वाला वैल्यू यहाँ पुट करा तो ए टू आ गया, ये वाला पुट यहाँ करा ए थ्री आ गया, ये वाला पुट यहाँ करा तो कितना आ गया आपके पास, ए थ्री की वैल्यू से ए फोर आ गया। क्लियर है कि नहीं है? तो अब अगर हम यहाँ पर कहना चाहें तो क्या कहेंगे, हम कहेंगे thus the first four terms of the AP are, देखो यहाँ सब में ना डी क्या है, जीरो है, तो बेटा आंसर क्या बना रहा, minus two, minus two, minus two and minus two. Clear है, यहाँ तक भी समझ में आता है, बात समझ में आ गई। अब बड़े ध्यान से समझो। अब वो क्या कहता है कि अगर सिचुएशन बदल दी, सिचुएशन देखो बेटा, ए की वैल्यू कितनी है फोर और डी की वैल्यू कितनी है माइनस थ्री, तो मेरे बच्चे ए की वैल्यू कितनी है फोर और डी की वैल्यू कितनी है माइनस थ्री, तो हमें पता है कि यही क्या है मेरा फर्स्ट टर्म है, हाँ या ना, क्लियर है कि नहीं, और यही क्या मेरा ए वन है। तो यहाँ पर मुझे ये पता लग गया ए की वैल्यू ये है और डी की वैल्यू माइनस थ्री है। क्लियर है। अब बड़े ध्यान से सुनो, तो मैं क्या कहूँगा, ए वन कितना है मेरा फोर है, क्लियर है ना। ए टू निकालना है तो वो क्या हो जाएगा, ए वन प्लस डी, और इसमें ए कितना है वन, फोर है, और ये कितना है माइनस थ्री, तो आंसर कितना आया वन आ गया। ऐसे ही मेरे बच्चे ए थ्री निकाल लूँगा तो ये क्या हो जाएगा, ए टू प्लस डी, ए टू कितना है? वन प्लस डी की वैल्यू कितनी है? माइनस थ्री, हाँ या ना? तो अगर मैं इसको सॉल्व करूँ तो क्या आंसर आएगा? माइनस टू। क्लियर है कि नहीं? ऐसे ही मैं क्या निकालूं बेटा? ए फोर, ये क्या हो गया? A three plus D, A three कितना है मेरे बच्चे? माइनस टू प्लस, सही है, डी की वैल्यू कितनी है? माइनस थ्री, हाँ या ना? तो ये कितना हो जाएगा? Minus two minus three equal to minus five, plus minus minus होता है ना, तो ये आ गया मेरे पास। तो मेरे पास क्या आ गई? टर्म्स निकल के आ गई। ये मेरे पास क्या आ गई? टर्म्स निकल गई। तो मैं क्या लिख सकता हूँ? लिख सकता हूँ thus the first four terms of the AP are, देखो बेटा पहले वाले में कितना है? फोर, फिर कितना है? वन, फिर कितना है? माइनस टू, और फिर कितना है? माइनस फाइव। समझ रहे हो ना? ये ये वैल्यू बेटा यहाँ पुट करी, ये वैल्यू यहाँ पुट करी और ये वैल्यू यहाँ पुट करी, तो जो वैल्यू आ गई उससे हमने ये चीज़ निकालते चले गए। तो तुमने ये देखा कि अगर अगली वाली टर्म्स में डी ऐड करते चले जाएं तो हमारे पास अगला जो नंबर है वो आ जाता है। क्लियर है आगे बात समझ में? ना आगे देखते हैं मेरे बच्चे, आगे क्या कह रहा है? ए की वैल्यू कितनी दे रखी है? ए की वैल्यू, ए की वैल्यू दे रखी है आपको क्या है? माइनस वन, और डी की वैल्यू कितनी दे रखी है बेटे? यहाँ पर ना डी की वैल्यू जो है उसे देख लेते हैं। ये जो डी की वैल्यू है, ये डी की वैल्यू है वन अपॉन में टू, ये नहीं है। तो अब थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड करने की कोशिश करते हैं। डी की वैल्यू कितनी है? वन अपॉन में टू। अब इसे सॉल्व करते हैं, तो यानी कि ए का वैल्यू कितना हो गया? माइनस वन, और डी का वैल्यू कितना हो गया? वन अपॉन में टू। तो मेरे बच्चे यही चीज़ क्या कहलाती है? यही कहलाती है मेरी फर्स्ट टर्म, हाँ या ना? क्लियर है? और ये ही मेरा क्या है? ए वन है, ठीक है। तो मेरे बच्चे ए वन तो क्या हो गया? ए वन तो हो गया मेरे पास माइनस वन, और ए टू क्या निकालूंगा मैं? ए टू हो जाएगा ए वन प्लस में डी, क्लियर है। और ए वन कितना है मेरा बच्चे? माइनस वन, और डी कितना है? वन अपॉन में टू। अब यहाँ पर ना आपको एलसीएम लेके आना चाहिए, तो ये चीज़ आपको आनी चाहिए। तो इन दोनों का वन और टू का एलसीएम कितना हो गया मेरे बच्चे? टू। अब ये जो नीचे वाला हिस्सा होता है उसे डिनोमिनेटर कहते हैं, तो डिनोमिनेटर को डिनोमिनेटर से डिवाइड करो, तो वन को टू से डिवाइड करो कितना है? टू, और जो आंसर आए उसको न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई कर दो। तो न्यूमरेटर को क्या है? वन, तो इसको पहले इससे डिवाइड करो तो टू आ गया, और टू को वन से मल्टीप्लाई करा तो कितना आ गया? माइनस टू।
दोबारा समझो, ये डिनोमिनेटर टू है, टू को टू से डिवाइड करो कितना आ गया? वन। वन को वन से मल्टीप्लाई करोगे, न्यूमरेटर तो वन है, तो ये कितना आ गया? वन। क्लियर है? अब इसको सॉल्व कर लो, ये क्या आ गया? Minus one upon two, minus two है ना, माइनस प्लस माइनस होता है और साइन बड़े नंबर्स का लग जाता है, ये आ गया। क्लियर है? नाउ ए थ्री निकालो, ए थ्री क्या हो जाएगा? ए टू प्लस में डी, यही तो होगा, आए ना। तो ए टू कितना है? ए टू है आपका माइनस वन बाय टू और डी कितना है? डी ये रहा आपका वन बाय टू, हाँ या ना? क्लियर है? अब देखो, अब इसमें जो एलसीएम हुआ वो कितना आया? टू। तो ये टू से टू डिवाइड करो तो क्या है? वन। वन को वन से मल्टीप्लाई करो तो माइनस वन आ गया। ऐसी टू को टू से डिवाइड करो तो वन आया, वन को ऊपर वन से मल्टीप्लाई करो तो वन आ गया। तो आंसर क्या आ गया? ज़ीरो अपॉन टू। और जिसका भी न्यूमरेटर ज़ीरो हो, चाहे नीचे कुछ भी नंबर हो, आंसर क्या आता है? ज़ीरो। तो ये क्या निकल के आ गया आपके पास? ए थ्री। अब इसी तरीके से मेरे बच्चे क्या है, ए फोर निकाल लेते हैं। ए फोर क्या हो जाएगा मेरे बच्चे? ए फोर आ गया ए थ्री प्लस डी, हाँ या ना? क्लियर है कि नहीं? अब ए थ्री कितना है मेरा? A three, sir A three तो ज़ीरो है और डी कितना है? डी है वन बाय टू। तो ज़ीरो में कुछ भी ऐड करो तो क्या आ जाएगा? वही नंबर आ जाएगा जो है। तो मेरे बेटे क्या हुआ, इसको मैंने यहाँ पुट करा तो ए टू आ गया, इसको मैंने यहाँ पुट करा तो ए थ्री आ गया, और ये वाले नंबर को यहाँ पुट करा तो ए फोर आ गया। क्लियर है कि नहीं? तो मेरे पास नंबर आ गए, तो मैं क्या कर सकता हूँ, मैं लिख सकता हूँ ना यहाँ पे कि thus the first four terms of A P are minus one, minus one by two, zero और वन बाय टू। लो जी, ये आंसर आ गया आपके पास। क्लियर है कि नहीं है? तो हमने डिनोमिनेटर वाला भी एक सवाल कर लिया। अब एक और देख लेते हैं। अब हमारे पास क्या है, ए की वैल्यू कितनी दे रखी है? Minus one by oh sorry minus one point two five और डी माइनस में ज़ीरो पॉइंट टू फाइव, इससे निकालते हैं। चलो इसको भी सॉल्व कर लेते हैं। तो अब हमारे पास ए का वैल्यू कितना है, ए का वैल्यू है minus one point two five और डी का वैल्यू कितना है, ये है minus zero point two five. अब मेरे बच्चे ये क्या हो गया आपका, ये फर्स्ट टर्म हो गया और यही क्या कहलाएगा आपका, बताओ, यही आपका क्या हो गया, ए वन हो गया। क्लियर है? ठीक है ना। तो ए वन कितना हो गया, minus one point two five. Clarity है कि नहीं है? बिल्कुल क्लियरिटी है। अब मुझे अगर ए टू निकालना है तो ए टू क्या हो जाएगा, ए वन प्लस डी है, और ए वन कितना है, minus one point two five और डी कितना है मेरे बच्चे, ये है माइनस में ज़ीरो पॉइंट टू फाइव।
तो इसको सॉल्व कर लेते हैं, minus one by two five plus minus minus zero point two five, सही है जी। अब देखो ध्यान से, इसको ऐड कर लो, पॉइंट पॉइंट आ गया ना, तो ये ऐड करने पर क्या आ जाएगा, माइनस माइनस प्लस, तो आंसर आ गया minus one point five zero. Clear है कि नहीं भैया? ऐड करना सीख लो, देखो ध्यान से, कई बच्चों को समझ में नहीं आता। ये वन पॉइंट टू फाइव है ना मेरे बच्चे, तो पॉइंट्स के नीचे ना पॉइंट्स लगा लो। अब ये क्या बचे, टू फाइव, ये जीरो हो गया, तो ये ऐड कर लो ध्यान से, ये आ गया फिफ्टी पॉइंट वन। क्लियर है? अब बहुत ध्यान सुनो, साइन किसका आएगा मेरे बच्चे, माइनस का, तो यहाँ माइनस का साइन लगा लो, ठीक है। अब बड़े ध्यान से सुनो, ए थ्री निकालना है, ए थ्री क्या हो जाएगा, ए टू प्लस में डी, तो ए टू कितना है, minus one point five zero, और डी कितना है मेरे बेटे बताओ, डी है माइनस में ज़ीरो पॉइंट टू फाइव, तो ये क्या हो गया, minus one point five zero plus minus minus और ज़ीरो पॉइंट टू फाइव। अब इसको ऐड कर लो, तो ऐड करने पे क्या आ जाएगा, minus one point seven five. इसी तरीके से मेरे बच्चे ए फोर निकाल लो, ए फोर क्या हो गया, A three plus D, clear है, तो ये कितना है, minus one point seven five, और डी कितना है मेरे बच्चे, ज़ीरो में minus two point five, clear है कि नहीं है? तो इसको सॉल्व कर लेते हैं, तो ये आ गया minus one point seven five plus minus minus zero point two five, और इसको ऐड कर लो, ये कितना आ गया, माइनस टू आ गया। तो मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ, क्या लिख सकता हूँ कि दस द फर्स्ट फोर, सही है जी, फोर टर्म्स ऑफ ए पी, क्या निकल के आया, minus one point two five, फिर minus one point five zero, ठीक है, और then minus one point seven five, then minus two. तो इस तरीके से मेरे बच्चे आपके पास क्या है, अलग अलग टर्म से वैल्यूज़ निकल के आ गई। तो यहाँ पर हमने क्या करा, इस तरीके से वैल्यूज़ निकाल ली, ठीक है। तो अब हम देखते हैं आगे कुछ क्वेश्चंस।
अब देखो बेटा, यहाँ पर एक अलग क्वेश्चन है, उसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं और देखते हैं कि किस तरीके का क्वेश्चन हमें दे रखा है। वो कहता है कि फॉर द फॉलोइंग एपी, यानी कि इसका मतलब है वो कह रहा है कि नीचे ना हमने आपको एपी ही दे रखा है, अब आपने क्या करना है उसको चेक करके मुझे क्या निकाल के देना है, राइट द फर्स्ट टर्म। उसमें सीरीज में बताओ कि फर्स्ट टर्म कौन सा है और उसी से बताओ कि कॉमन डिफरेंस क्या है, तो वो हम बता देते हैं। तो हम निकाल लेते हैं चीज़ें, ध्यान से देखो, पहले मैं फर्स्ट वाले को ही पकड़ लेता हूँ। ये देखो ध्यान से, फर्स्ट फर्स्ट जो है वो हमें क्या दे रखा है, सीरीज दे रखी है थ्री वन माइनस वन और माइनस थ्री। क्लियर है मेरे बच्चे? अब इसका बताओ तो मेरे बच्चे पहले वाले नंबर को ही क्या बोलते हैं, फर्स्ट टर्म। तो ये क्या आ गया, ए इक्वल टू कितना आ गया, थ्री। यही क्या मेरा फर्स्ट टर्म है, हाँ या ना? यही तो बताया था, हाँ या ना? क्लियर है ना? अब बड़े ध्यान से समझो, मुझे क्या निकालना है, D, D common difference, D क्या है, कॉमन डिफरेंस, हाँ या ना? हाँ जी। तो डी कैसे निकालते हैं, बताया था ना आपको कि अगले वाले नंबर से, अगला वाला नंबर क्या है ये, तो इसको बोला ए टू, पिछले वाले नंबर को ए वन, उन दोनों को माइनस कर लो, तो ए टू कितना है मेरे बच्चे, वन, और मेरे पास ए वन कितना है, माइनस थ्री। तो इसको अगर मैं सॉल्व करूँ तो आंसर क्या आएगा, माइनस टू आ गया। क्लियर हो गया बात समझ में? तो यानी कि ये ए वन हो गया, ये ए टू हो गया, ए टू में से ए वन माइनस कर दो, डी निकल के आ जाएगा। लो जी, तो हमारे पास डी भी निकल गया, यानी कॉमन डिफरेंस भी और फर्स्ट टर्म भी। क्लियर है आगे बात समझ में ना? अगला कर लेते हैं। अब दूसरा क्वेश्चन देखो, इसी का दूसरा पार्ट ये क्या है, minus five minus one three और सेवन। जो पहला नंबर होता है उसे क्या बोलते हैं, फर्स्ट टर्म। तो ए इक्वल टू कितना आ गया, माइनस फाइव। तो इसी को क्या बोल दिया आपने, फर्स्ट टर्म, हाँ या ना? क्लियर है। अब डी निकालना है, डी इज कॉमन डिफरेंस, तो वो क्या होता है, अगले वाले में से, यानी कि ए टू पिछला वाला माइनस करो, माइनस बोले तो ए वन, तो अगला वाला क्या है, ए वन, ए टू कितना है, माइनस वन, और ए वन कितना है, माइनस फाइव। क्लियर है? तो इसको सॉल्व कर लो, माइनस वन ब्रैकेट खोलूंगा तो माइनस माइनस प्लस हो गया, ये फाइव हो गया, आंसर क्या आ गया, फोर आ गया। क्लियर है बात समझ रहे हो? तो कॉमन डिफरेंस भी निकल आया, ये क्या हो गया मेरा कॉमन डिफरेंस, हाँ या ना? क्लियर है? बहुत ही आसान तरीके से हम इसे करते जाएंगे। क्लियर है?
ठीक है, नाउ थर्ड वाला कर लेते हैं। थर्ड, थर्ड की पोजीशन देख लेते हैं। थर्ड क्या है, नो थर्ड देख लेते हैं। थर्ड क्या है, one by three, five by three, nine by three, thirteen by three. ये कोई सीरीज दे रखी है। अब इस सीरीज़ की वैल्यूज़ निकाल लेते हैं। तो मेरे बच्चे ध्यान से देखो, ए कितना है, ए ए है जी वन बाय थ्री, और यही क्या है मेरा फर्स्ट नंबर। लो जी ये तो मेरा फर्स्ट टर्म्स निकल आया। ये लो डी निकालना है, डी क्या है, कॉमन डिफरेंस, तो A two minus A one, ठीक है, आगे बात समझ में। तो ए टू कितना है, फाइव बाय थ्री, तो ये आ गया फाइव बाय थ्री माइनस ये कितना है, वन बाय थ्री। क्लियर है, आई बात समझ में। तो इसको सॉल्व कर लो, तो इसको सॉल्व करेंगे तो आंसर क्या आ जाएगा, फोर बाय थ्री। तो ये मेरा क्या निकल के आ गया, कॉमन डिफरेंस। लो जी ये भी निकल गया। क्लियर है, ठीक है जी। अब लास्ट वाला देख लेते हैं क्या कहता है, फोर्थ। ये देखो फोर्थ वाले में क्या कह रहा है, ध्यान से समझो। फोर्थ वाला क्या कह रहा है, zero point six, one point seven, two point eight, three point nine. अब मुझे सच सच बताओ कि जब ये सीरीज़ दे रखी है तो उसमें तो हमें भैया सबसे बढ़िया फ़ायदा क्या है कि ए वन गिवन है तो ए कितना है, ज़ीरो पॉइंट सिक्स, ये कितना हो गया फर्स्ट टर्म, हाँ या ना, क्लियर है। अब डी निकालना है, डी, डी क्या होता है, ए टू माइनस में ए वन, क्लियर है। ए टू, तो ए टू कितना है, वन पॉइंट सेवन, अगला नंबर ये था ना, माइनस ज़ीरो पॉइंट सिक्स। अब इसको इससे माइनस कर लो तो आंसर क्या आएगा सर, आंसर आ जाएगा वन पॉइंट वन, और यही मेरा क्या है, यही मेरा क्या है, कॉमन डिफरेंस। क्लियर है। तो इस तरीके से अगर मुझे सीरीज़ दे रखी हो और उससे हमें कॉमन डिफरेंस और वो चीज़ें क्या कहते हैं फर्स्ट टर्म निकालना हो तो हम आसानी से निकाल सकते हैं। बस ये ध्यान रखें कॉमन डिफरेंस यही होता है कि अगले वाले नंबर से पिछले वाले नंबर को माइनस कर लो, उससे कॉमन डिफरेंस निकल जाता है। सही है जी, यहाँ तक आप अभी तैयारी करिए।